नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। भोजपुर में बालू कारोबारी और ब्रांडसन कंपनी के निदेशक पुंज कुमार सिंह और कृष्ण मोहन सिंह के ठिकानों पर ED ने छापा मारा है। दोनों कंपनी के पार्टनर हैं। ठिकानों पर ED की टीम सुबह सुबह ही पहुंच गई थी। एक साथ कई ठिकानों पर छापेमारी की गई है। भोजपुर में टीम कोइलवर थाने के दंडिया स्थित शिराल वाटिका में छापेमारी कर रही है। इसके अलावा धनबाद में भी पुंज कुमार सिंह के ठिकानों पर ED पहुंची है। जांच एजेंसी ने शनिवार सुबह धनबाद के कासा सोसाइटी स्थित आवास और झरिया हेटली बांध स्थित उनके भाई सत्येंद्र सिंह के आवास पर दबिश दी। ED की टीम ने अंदर जाते ही घर के सभी सदस्यों से मोबाइल जब्त कर लिया है और घर के अंदर रखे कई अहम दस्तावेजों को खंगाल रही है। बालू कारोबारी पुंज कुमार सिंह पर 250 करोड़ से अधिक के राजस्व चोरी का मामला है, जिसके आधार पर ED अपनी कार्रवाई में जुटी है। कंपनी के दूसरे पार्टनर कृष्ण मोहन सिंह का पैतृक घर कोइलवर थाना क्षेत्र के भाग मजुआ है। यहाँ भी टीम गई थी। फिलहाल उसके दूसरे ठिकाने आरा नगर थाना क्षेत्र के आनंद नगर में छापेमारी चल रही है। पुंज सिंह बिहार में 400 करोड़ के बालू घोटाले के आरोपित हैं, जिसमें ED ने पहले भी पुंज सिंह और इनके साथी करीबियों के यहाँ छापेमारी करी है। इस मामले में कुछ लोगों को गिरफ्तार भी किया गया था। छापेमारी के दौरान किसी की भी एंट्री पर रोक लगाई गई है। ED के अधिकारी कई कागजातों की तलाशी करेंगे। टीम कई लोगों से पूछताछ भी करेगी। इसके अलावा अन्य मामले सामने आते हैं तो उस पर भी ED गहनता से पूछताछ करेगी। मालूम हो कि बालू खनन मामले में विधान पार्षद राधा चरण सेठ समेत कई लोग जेल में बंद हैं। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।